Namskar dosto, स्वागत है आपका हमारे चैनल में। मेरा नाम है Rishi. आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं CSP के बारे में, यानी कि कस्टमर सर्विस पॉइंट के बारे में। जैसा कि आप लोग जानते हैं कि अलग-अलग बैंकों के द्वारा आप लोग का ग्राहक सेवा केंद्र जो यहाँ पे खोला जाता है, जो आप लोग यहाँ पे मिनी ब्रांच बोलते हैं, वो यहाँ पे जो है खोला जाता है, तो उसको हम लोग यहाँ पे जो है CSP बोलते हैं। तो ऐसे में मैंने आप लोगों को एक पोस्ट लिखकर जानकारी दिया था कि आप लोग किस तरीके से अपना CSP ओपन कर सकते हैं, किसी भी बैंक का आप लोग CSP किस तरीके से खोल सकते हैं, इसके बारे में मैंने आप लोगों को यहाँ पे जानकारी दिया था। ऐसे में बहुत सारे लोग वहाँ पे कमेंट कर रहे थे कि सर इस पे एक प्रॉपर वीडियो बनाकर आप जानकारी दीजिए कि किस तरीके से हम किसी भी बैंक का, यानी कि pnb, sbi या फिर कोई अदर बैंक है, किसी भी बैंक का आप यहाँ पे जो CSP खोलना चाहते हैं, ग्राहक सेवा केंद्र खोलना चाहते हैं, तो किस तरीके से आप लोगों को प्रोसेस करना होता है, किस तरीके से आप लोग को यहाँ पे CSP मिलता है, कितना खर्च आता है और किस तरीके से आप लोगों को जो गलत लोगों से बचना है, क्योंकि यहाँ पे CSP के नाम से सबसे ज़्यादा फ्रॉड होता है, तो उससे आप लोगों को किस तरीके से बचना है वो भी मैं आप लोगों को यहाँ पे बताने वाला हूँ। दोस्तों इस वीडियो को आपको जो पूरा जरूर देखना है, क्योंकि आपके साथ यहाँ पे फ्रॉड भी हो सकता है, तो इसलिए आप लोग को इस वीडियो को पूरा देखना है, जिससे कि आप जो है इस फ्रॉड से बच सकें, इस ठगी से आप लोग बच सकें और आपको पता चल सके कि किस तरीके से आप लोग जो है यहाँ पे एक CSP ओपन कर सकते हैं। तो वीडियो को पूरा लास्ट तक देखते रहिए। उससे पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे रेड कलर सब्सक्राइब बटन दबा हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए इस वीडियो को, जितना हो सके शेयर कीजिए ताकि और भी लोग को जानकारी मिल सके। चलिए शुरू करते हैं अपना आज का वीडियो। तो सबसे पहले दोस्तों हम बात करते हैं कि ये CSP होता क्या और किस तरीके से यहाँ पे CSP मिलता है, उसके बारे में हम आप लोगों को यहाँ पे बता देते हैं। तो सबसे पहले दोस्तों आप लोगों का CSP का मतलब है कि ग्राहक सेवा केंद्र, यानी कि कस्टमर सर्विस पॉइंट आप लोगों का होता है। अब इसका मेन मकसद यही है दोस्तों कि जो भी बैंक है वो अपना एक छोटा ब्रांच यहाँ पे ओपन करती है, जिसको कि हम यहाँ पे मिनी ब्रांच बोलते हैं। वैसे इलाकों में जहां ग्रामीण इलाके हैं, जहां पे कि कोई भी CSP नहीं है, कोई भी बैंकिंग सेवा नहीं है, तो वहां पे अपना एक छोटा ब्रांच ओपन कर देती है। इस ब्रांच को कोई भी व्यक्ति ले सकते हैं जो योग्य होंगे, उनको यहाँ पे ये ब्रांच दिया जाता है। और उसके बाद वहाँ पे जो बैंकिंग सेवा होती है, जो भी आप लोगों का काम होता है, जैसे कि यहाँ पे अकाउंट ओपनिंग हो गया, कैश विड्रॉल हो गया, कैश डिपॉजिट हो गया, जो भी काम होता है वो काम यहाँ पे जो है कर सकते हैं। और करने के बाद हर काम पे आप लोगों को जो यहाँ पे कुछ कमीशन दिया जाता है, जो कि आप लोगों का बैंक के द्वारा यहाँ पे निर्धारित होता है, वही कमीशन आप लोगों को मिलता है और इससे आप जो है अच्छा खासा अर्निंग कर सकते हैं। तो इस तरीके से आप लोगों का जो CSP है ये काम करता है और CSP आप लोगों का ये होता है। अब दोस्तों बात करते हैं कि CSP ओपन किस तरीके से होता है। अब CSP जो है आप लोग का दो तरीके से ओपन होता है। सबसे पहला तरीका ये है दोस्तों कि आप लोग का जो बैंक है वो खुद आप लोग को यहाँ पे CSP देती है। अब उसके बारे में भी मैं आप लोग को बताऊंगा कि किस तरीके से बैंक आप लोग को CSP देती है, लेकिन फिलहाल यहाँ पे आप ये समझिए कि आप लोग का दो प्रोसेस होता है। सबसे पहला प्रोसेस है कि बैंक आप लोग को खुद यहाँ पे CSP देगी और दूसरा प्रोसेस ये है दोस्तों कि आपके पास अगर यहाँ पे CSC आईडी है तो आप यहाँ पे CSC के थ्रू भी अपना जो यहाँ पे CSP है वो ले सकते हैं। अब मान लीजिए कि आप जो एक नॉर्मल आदमी है, आपके पास CSC आईडी नहीं है, तो आपको जो है बैंक के द्वारा ही यहाँ पे जो मिनी ब्रांच है, जो CSP होता है वो आप लोग को लेना होगा। अगर आपके पास पहले से CSC आईडी है तो ऐसे में आप जो CSC के माध्यम से अप्लाई कर सकते हैं।
CSC के माध्यम से बहुत सारे बैंकों का आप लोगों का जो CSP है वो प्रोवाइड करवाया जाता है। जैसे कि यहाँ पे आईसीआईसीआई बैंक का आप लोग को यहाँ पे CSP दिया जाता है और आप लोग का एचडीएफसी का CSP दिया जाता है। साथ में हो सकता है कि आप लोग का एसबीआई का भी यहाँ पे जल्द शुरू होने वाला है, तो उसका भी CSP आप लोग को मिल सकता है। तो यहाँ पे दो प्रोसेस आप लोग का रहने वाला है दोस्तों, पहला बैंक हो गया और दूसरा आप लोग का CSC हो गया। तो आपके पास अगर CSC है तो डायरेक्ट आप जो है अपने डिस्ट्रिक्ट मैनेजर जो होते हैं उनसे आप बात कीजिए, आप जो यहाँ पे ऑनलाइन अप्लाई कीजिए। अप्लाई करने के बाद दोस्तों आप लोग का जो यहाँ पे आवेदन है वो उसको एक्सेप्ट किया जाएगा और आप लोग के जो यहाँ पे डिस्ट्रिक्ट मैनेजर है उनके द्वारा आप लोग का जो CSP है वो आप लोगों को प्रोवाइड करवा दिया जाएगा। तो आप लोग का CSC वाला थोड़ा सा प्रोसेस जो है वो यहाँ पे जो है आसान हो जाता है, क्योंकि वहाँ पे आप लोग को जो है बैंक मित्र के लिए यहाँ पे रजिस्ट्रेशन करना होता है और आप लोग का जो एक एग्जाम होता है, एग्जाम होने के बाद आप लोग का यहाँ पे जो CSP है वो प्रोवाइड करवा दिया जाता है। आप दोस्तों बात करते हैं कि आप एक साधारण आदमी हैं, आप एक नॉर्मल आदमी हैं, आप जो यहाँ पे मैट्रिक इंटर पास हैं और आप चाहते हैं कि अपना जो CSP है उसको ओपन करके हम अपने ग्रामीण इलाके में, अपने गांव में जो है एक यहाँ पे बैंक छोटा सा खोल लें और जिससे कि हम अर्निंग कर सकें। तो उसके लिए आपको करना क्या होगा दोस्तों, किसी भी बैंक का आप लोग को CSP लेना होगा। अब यहाँ पे बहुत सारे बैंक CSP प्रोवाइड करते हैं, जैसे कि आप लोग का एसबीआई हो गया, pnb हो गया, आप लोग का ग्रामीण बैंक हो गया, ये सारा जो बैंक है वो आप लोग का CSP देता है। तो आप किसी भी बैंक का यहाँ पे CSP ले सकते हैं, इसमें कोई भी दिक्कत नहीं है। अब आप लोगों का जो यहाँ पे पोस्ट पेमेंट बैंक है वो भी आप लोगों का CSP देना शुरू कर दिया है, तो उसका भी CSP आप ले सकते हैं। तो पोस्ट पेमेंट बैंक का जो CSP है उसके बारे में आप लोगों को आगे जानकारी दूंगा। सबसे पहले मैं आप लोगों को बता देता हूँ कि यहाँ पे अगर आप जो है एसबीआई या फिर pnb का यहाँ पे लेना चाहते हैं या फिर कोई अदर बैंक का यहाँ पे लेना चाहते हैं तो आप किस तरीके से ले सकते हैं। अब दोस्तों यहाँ पे CSP का थोड़ा सा आप लोग मेथड समझिए कि किस तरीके से CSP लोगों को मिलता है। तो CSP के लिए आप लोगों का दोस्तों यहाँ पे जो एक बीसी यहाँ पे अपॉइंट किया जाता है, यानी कि बिजनेस करस्पॉन्डेंस यहाँ पे जो आप लोगों का अपॉइंट किया जाता है। हर बैंक के द्वारा एक कंपनी यहाँ पे जो अपॉइंट किया गया है, आप लोगों का कंपनी के द्वारा यहाँ पे जो टाई अप किया गया है और वही कंपनी आप लोगों को जो यहाँ पे CSP प्रोवाइड करती है। यानी कि डायरेक्ट बैंक आप लोगों का CSP प्रोवाइड नहीं करता है, एक कंपनी आप लोगों का बना दिया गया है। अब मान लीजिए कि यहाँ पे जो एक बैंक है, जैसे कि मान लीजिए कि यहाँ पे जो आप लोगों का एसबीआई है, तो एसबीआई ने बहुत सारे यहाँ पे जो बिजनेस करस्पॉन्डेंस है, यानी कि बहुत सारे जो कंपनी है उसके साथ यहाँ पे टाई अप कर रखा है। अब वो कंपनी जो यहाँ पे CSP ओपन करवाती है वही कंपनी जो सारा काम करती है और वही आप लोगों को आईडी क्रिएट करके देती है, वही आप लोगों का CSP जो है ओपन करवाती है। तो यहाँ पे डायरेक्ट बैंक का कोई भी काम नहीं होता है। बैंक आप लोग का जो CSP है वो आप लोग का बीसी जो होता है उसी के माध्यम से आप लोगों का प्रोवाइड करवाता है। तो आप दोस्तों यहाँ पे आप लोगों का क्लियर हो चुका है कि बैंक आप लोगों का जो यहाँ पे CSP प्रोवाइड नहीं करवाता है, जो यहाँ पे बीसी होते हैं, जो यहाँ पे बिजनेस करस्पॉन्डेंस होते हैं, वही आप लोगों का यहाँ पे जो CSP है उसको ओपन करवाते हैं। अब दोस्तों बात करते हैं कि आप लोगों का बिजनेस जो करस्पॉन्डेंस है उनका नंबर आप लोगों को किस तरीके से मिलेगा या फिर उनका जानकारी आप लोगों को किस तरीके से मिलेगा जिससे कि आप जो है उनसे संपर्क कर सकें। अब यहाँ पे आपको करना क्या है दोस्तों, आपके जो भी बैंक का यहाँ पे CSP लेना है, मान लीजिए कि आपको एसबीआई का लेना या फिर pnb का लेना है या फिर कोई अदर बैंक का आप लोगों को लेना है, तो सबसे पहले आपको करना क्या है, आपके जिले का जो मेन ब्रांच होगा वहां पे आप लोगों को चले जाना है और वहां पे आप लोगों को पता करना है कि सर हमें जो CSP चाहिए, तो वो जो है आप लोग को जो बीसी होंगे उनका नंबर आप लोगों को दे देंगे और आप लोगों का जो कंपनी का नाम है वो आप लोगों को बता देंगे, जिनसे कि आप लोगों को बात करना होगा और वही आप लोगों का जो CSP है वो प्रोवाइड करवाएंगे।
अब दोस्तों यहाँ पे ध्यान से समझ लिए कि यहाँ पे जो कंपनी है वो अलग प्राइवेट कंपनी होती है, तो इसमें जो है सबसे ज़्यादा फ्रॉड आप लोगों का होता है, सबसे ज़्यादा जो ठगी है आप लोगों का इसमें होता है। यहाँ पे CSP के मामले में दोस्तों मान लीजिए कि 90 परसेंट आप लोगों का जो ठगी है वो हो जाता है। 90 परसेंट लोग जो यहाँ पे ठग होते हैं, बहुत ही कम कंपनियां हैं जो कि यहाँ पे सही में आप लोगों को CSP प्रोवाइड करवाती है। उसके बारे में भी मैं आप लोगों को यहाँ पे बताऊंगा कि कौन कौन सी कंपनी है जो कि आप लोगों को सच में यहाँ पे जो है CSP प्रोवाइड करवाती है। तो यहाँ पे आप समझ लीजिए कि आप लोगों को पूरा सावधान होना है, आपको डायरेक्ट जो यहाँ पे गूगल में टाइप नहीं करना है कि CSP kaise le, CSP बीसी आप लोगों को इस तरीके से सर्च नहीं करना है। वहां पे आप लोगों को जितना भी यहाँ पे सर्च मिलेगा लगभग आप लोगों का फेक रहता है और सबसे ज्यादा ठगी जो है आप लोगों का उसी में होता है। क्योंकि लोग करते क्या है, गूगल में डायरेक्ट जो यहाँ पे टाइप करते हैं कि बैंक का CSP kaise लें, उसके बाद उनको जो है यहाँ पे बहुत सारा वेबसाइट दिखता है और उस वेबसाइट पर रजिस्टर कर लेते हैं और उनके साथ जो यहाँ पे फ्रॉड है वो हो जाता है। यहाँ पे दोस्तों आप लोग को ऐसा नहीं करना है, आपको जो है अपने बैंक के ब्रांच में जाना है, वहां पे पता करना है कि सर हमारे एरिया का जो बीसी है वो कौन है, यहाँ पे हमें जो है कौन प्रोवाइड करवा सकते हैं CSP, तो वो आप लोग को नंबर प्रोवाइड करवा देंगे। थोड़ा सा मुश्किल होता है, थोड़ा सा नंबर जो है जल्दी आप लोगों को प्रोवाइड नहीं करवाएंगे, लेकिन आप जो है मैनेजर से अच्छी तरीके से बात कीजिएगा तो वो आप लोग को यहाँ पे जो है बीसी जो होंगे उनका नंबर आप लोगों को दे देंगे और वहां से आप जो है कोई भी बैंक का CSP ले सकते हैं। आप उनसे बात कीजिएगा, वो कंपनी आप लोग को डॉक्यूमेंट के बारे में बताएगी कि क्या क्या एलिजिबिलिटी होना चाहिए जिससे कि आप लोग को यहाँ पे जो है CSP ओपन हो सकता है। अब CSP के लिए दोस्तों आप लोग का एक बात का ध्यान रखना है कि आप जो ट्वेल्थ पास होने चाहिए, यानी कि इंटर पास होने चाहिए और थोड़ा बहुत आप लोगों को कंप्यूटर का नॉलेज होना चाहिए, तभी आप लोग यहाँ पे जो है CSP ओपन कर सकते हैं। अब दोस्तों बात करते हैं कि CSP के लिए पैसा कितना लगता है। तो CSP के लिए आप लोग का जो पैसा लगता है दोस्तों वो निर्भर आप लोगों का करता है, जो भी आप लोग का यहाँ पे कंपनी आप लोग को दे रही है वो कितना पैसा लेती है। यहाँ पे कोई भी फिक्स आप लोग का चार्ज नहीं है, जो बैंक है वो किसी भी प्रकार का कोई चार्ज नहीं लेती है, लेकिन जो बीसी है, जो यहाँ पे बिजनेस करस्पॉन्डेंस है, यानी कि जो कंपनी है वो कुछ ना कुछ पैसा आप लोग का चार्ज करती है। लेकिन आप लोग को पैसा तभी देना है जब आप लोग के जो मैनेजर होंगे वो आपके साथ रहेंगे, यानी कि आपके जो मैनेजर है वो ये बताते हैं कि आपको जो इसी कंपनी से यहाँ पे जो है CSP मिलेगा तभी आप लोग को पैसा देना है, ऐसे आप लोग को पैसा नहीं देना है। तो इस बात का आपको यहाँ पे ध्यान रखना है। अब दोस्तों यहाँ पे बात करते हैं कि कौन कौन सी कंपनी जो है कि यहाँ पे आप लोगों का CSP प्रोवाइड करती है। तो यहाँ पे दोस्तों अगर आप जो यहाँ पे बिहार से हैं तो सबसे अच्छा जो आप लोगों का कंपनी है दोस्तों वो आप लोग का संजीवनी फाउंडेशन है। मैं आप लोग को अभी जो उसका वेबसाइट दिखा रहा हूँ, कुछ इस तरीके का आप लोगों का वेबसाइट होगा, इस पर आप लोग चले जाइएगा। यहाँ पे आप लोगों को जो है बहुत सारे बैंकों का यहाँ पे जो CSP है वो मिल जाएगा, जैसे कि यहाँ पे sbi, pnb, यहाँ पे दक्षिण बिहार ग्रामीण बैंक और भी बैंकों का आप लोग का जो यहाँ पे CSP है वो प्रोवाइड करवाया जाता है। तो संजीवनी जो है बहुत ही ट्रस्टेड आप लोगों का कंपनी है, आप जो है इनसे एक बार बात कर सकते हैं, वहां पे कॉन्टैक्ट नंबर दिया हुआ रहेगा। आपके डिस्ट्रिक्ट के भी एक जो यहाँ पे मैनेजर अपॉइंट किए गए हैं तो आप जो है उनसे भी बात कर सकते हैं। ये जो कंपनी है पूरी तरीके से यहाँ पे ट्रस्टेड है, तो आप जो इस पे भरोसा कर सकते हैं। दूसरा जो कंपनी है दोस्तों वो आप लोग का है ऑक्सीजन। ऑक्सीजन जो कंपनी है दोस्तों वो भी बहुत सारे इलाकों में जो यहाँ पे प्रोवाइड करवाती है, लेकिन जो संजीवनी है दोस्तों वो बिहार के लिए आप लोगों का बेस्ट रहने वाला है, तो संजीवनी पे आप जो जाकर रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं।
और भी दोस्तों आप लोगों का कंपनी जैसे कि यहाँ पे सेफ बीसी आप लोगों का हो गया, और भी बहुत सारा कंपनी है जो कि प्रोवाइड करती है, लेकिन आपको अपने मैनेजर से पता कर लेना है कि कौन सी कंपनी आपके एरिया में काम करती है, तो उन्हीं से आप लोग को लेना है। आपको ऑनलाइन नहीं भटकना है, आप लोग को एक बार बैंक में जाकर मिलना है, तभी आप लोग को यहाँ पे CSP लेना है। दोस्तों यहाँ पे मैंने आप लोगों को साफ साफ सब कुछ क्लियर कर दिया है। आप दोस्तों मैं आप लोगों को ये भी बताता हूँ कि यहाँ पे CSP लेने के लिए आप लोगों का जो पच्चीस से लेकर पचास हजार रुपये तक यहाँ पे जो खर्च है वो आप लोगों का लग सकता है। पच्चीस से लेकर पचास हजार रुपये तक का यहाँ पे जो कंपनी है वो आप लोगों का चार्ज करती है। मैं कोई भी कंपनी आप लोगों का रिकमेंड नहीं कर रहा हूं, किसी भी कंपनी का आप लोगों को नाम जो है यहाँ पे मैं साफ साफ नहीं बोल रहा हूं कि आपको इसी में जाना है, आपको इसी कंपनी से लेना है, ऐसा कुछ भी नहीं है। आप यहाँ पे पता कर लीजिए, आप जो है जिस भी बैंक का यहाँ पे CSP लेना चाहते हैं उस बैंक में जाकर एक बार पता कर लीजिए, जो भी कंपनी वहाँ पे मैनेजर बताते हैं आप उन्हीं से यहाँ पे बात कीजिएगा। तो इस तरीके से आप लोग यहाँ पे CSP ले सकते हैं। आप दोस्तों बात करते हैं कि इंडियन पोस्ट पेमेंट बैंक का, तो इंडियन पोस्ट पेमेंट बैंक जो यहाँ पे होता है दोस्तों वो जो है अलग से अपना खुद ही यहाँ पे जो है CSP प्रोवाइड करवाती है, तो उसके लिए आप लोगों का ऑनलाइन अप्लाई होता है, आप ऑनलाइन अप्लाई कर दीजिए और एक बार जो है अपने डिस्ट्रिक्ट का जो यहाँ पे मेन ब्रांच है वहां पर जाकर मिल लीजिए, तो वहां पे आप लोगों को पूरा पता चल जाएगा कि किस तरीके से आप लोगों को CSP मिलने वाला है। क्योंकि यहाँ पे जो इंडियन पोस्ट पेमेंट बैंक है वो आप लोगों का खुद ही यहाँ पे जो CSP भी मैनेज करता है, तो खुद ही आप लोगों का CSP प्रोवाइड करवाएंगे। तो इस तरीके से आप यहाँ पे CSP ले सकते हैं। मैंने पूरा आप लोगों को डिटेल में यहाँ पे समझा दिया है, पूरा डिटेल में आप लोगों को बता दिया है कि किस तरीके से आप लोगों को CSP मिलता है। आशा करते हैं कि आपको वीडियो पसंद आएगा। अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक इस वीडियो को, सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को, साथ ही शेयर कीजिए इस वीडियो को ताकि और भी लोगों को जानकारी मिल सके। मिलते हैं नेक्स्ट तक के लिए धन्यवाद।